आजकल प्यार का चलन बहुत ज़्यादा चला हुआ है। हमें चारों तरफ देखने को ऐसी सच्ची घटनाएं हमारे सामने आती हैं। राम राम, नमस्कार, आप देख रहे हैं Crime Leher चैनल। आज की जो सच्ची घटना निकल के आ रही है, निकल के आ रही है हरियाणा के पानीपत से। यहाँ पे एक परिवार होता है जिसमें एहसान सैफ़ी नाम का एक व्यक्ति होता है और उसकी पत्नी होती है। पति की उम्र जो होती है वो 45 साल होती है और पत्नी की जो उम्र होती है वो 35 साल होती है। दोनों की शादी को करीबन 10 साल हो चुके हैं और परिवार में वो लोग अच्छे से रह रहे हैं, उनके दो बच्चे भी हैं। रहते रहते समय निकल जाता है और वो एक दूसरों की ख्वाहिशों को पूरा करते, करने की कोशिश करते हैं, लेकिन कुछ समय बाद उनकी लड़ाइयाँ होने लग जाती हैं और जो पत्नी है उसको अपने पति की केयर ज़रूरत अच्छी नहीं लगती है, क्योंकि उसका पति जो है वो किसी दूसरी औरत के चंगुल में फंस जाता है, वो दूसरी औरत से प्यार करता है। फिर जैसे उसकी पत्नी को ये बात पता चलती है तो वो पत्नी उसको छोड़कर अपने मायके चली जाती है और जैसे ही वो पति जो एहसान सैफ़ी नाम का व्यक्ति है वो अकेला रहता है, उसकी उम्र करीबन 45 वर्ष है, वो फिर एक प्लान बनाता है और जो उसकी प्रेमिका होती है वो उससे मिलने के लिए जाता है और जाकर वहाँ पे उससे बातें करता है और कहता है कि और वो अपनी प्रेमिका को अपने पास बुलाता है। फिर वो दोनों मिलकर प्लान बनाते हैं कि हम लोग क्यों ना कहीं अलग रहते हैं। वो जो प्रेमिका होती है उसके भी दो बच्चे होते हैं। वो अपने दोनों बच्चों को लेकर अपने उस नए प्रेमी एहसान सैफ़ी के साथ भाग जाती है और वो एक शिवनगर कॉलोनी में रहने लग जाते हैं किराए पर। वो भी अपना घर छोड़ देता है, जो प्रेमी होता है और जो प्रेमिका होती है वो भी अपना घर छोड़ देती है। वो वहाँ पे जो शिवनगर कॉलोनी है उसमें बिल्कुल हस्बैंड वाइफ की तरह रहने लगते हैं और बहुत प्यार से रहते हैं। कुछ समय वो साथ साथ रहते हैं, लेकिन जैसे वो रहते हैं तो जो वो एहसान सैफ़ी है उसको अपनी प्रेमिका में बहुत सारी कमियां नज़र आने लग जाती हैं। वो उसे बार बार लड़ाई करता रहता है और बात बात पर यहाँ तक कि उसकी अपनी पत्नी से भी ज़्यादा लड़ाई उसकी प्रेमिका के साथ होने लग जाती है। वो कहते हैं ना कि प्यार का जो भूत होता है वो कुछ समय के लिए ही रहता है, तो बस इनके साथ भी वही हुआ और इस एहसान सैफ़ी के प्यार का भूत उतर जाता है। फिर वो उससे लड़ाई करता है, लेकिन बात बात पे लड़ाई होती रहती है, क्योंकि वो महिला भी अपने पति को छोड़कर आई थी तो वो भी किसी बात पे चुप नहीं रहती थी, वो हर बात का जवाब देती थी। फिर एक दिन जो वो व्यक्ति होता है एहसान सैफ़ी, वो एक चाकू खरीद लाता है मार्केट से और शाम को घर आ, क्योंकि उनकी बहुत ज़्यादा लड़ाई हुई थी सुबह, और वो शाम को घर आता है। घर आने के बाद वो आके उस महिला से बात करता है, लेकिन वो महिला चुप नहीं होती है, तो वो फटाक से चाकू से उस पर वार करके उसके प्राण निकाल देता है। फिर वैसे ही उसके दोनों बच्चों को वो चाकू से मार देता है। चाकू से मारने के बाद वो किराए का घर था, उसी के आंगन में जाकर उस जो महिला है उसको और उसके बच्चों को दोनों को एक गड्ढा खोदता है और उसमें दाब देता है। दाबने के बाद उस पर सीमेंट रोरी क्रेशर से वो फर्श कर देता है। जब तक वो फर्श गीला रहता है तब तक तो वहाँ रहता है। जैसे ही वो फर्श सूख जाता है तो वो किराए का मकान जो यूपी में था, जो शिवनगर कॉलोनी में था, उसको वो छोड़कर वहाँ से चला जाता है। चला, चले जाने के बाद वो यूपी में रहने लगता है और कुछ समय बाद जब वो मकान मालिक आता है और वो अपने घर पे नीम खुदवाता है, कुछ बनवाता है, तो उसके सामने वो तीनों कंकाल निकलते हैं करीबन डेढ़ साल बाद। वो फिर पुलिस को सूचना देता है और जब पुलिस पूछताछ करती है कि जैसे फॉरेंसिक लैब में उनको चेक किया जाता है तो पता लगता है कि करीबन इनकी मृत्यु डेढ़ साल पहले हुई है। तब वो मकान मालिक से पूछते हैं कि कितने साल पहले कौन यहाँ पे रहा था, तो मकान मालिक बताता है कि एहसान सैफ़ी नाम का एक व्यक्ति रहा था अपने दो बच्चों और अपनी पत्नी के साथ। फिर उस एहसान सैफ़ी को ढूंढा जाता है और वह यूपी में जाकर मिलता है तो पुलिस उसको उठा लेती है। फिर पुलिस उससे पूछताछ करती है तो पुलिस को वो बताता है कि हाँ, मैंने अपनी पत्नी को छोड़कर इसका साथ दिया था और ये मुझसे काफ़ी लड़ाई झगड़े करती थी और मैंने ही इसको मारा था। वो अपना जुल्म कबूल कर लेता है। अब वो पुलिस की हिरासत में है और उसकी उस पर चार्जशीट फायर की गई है। अब देखो गवर्नमेंट क्या सज़ा उसको देती है। तो ऐसी घटनाएँ हो जाती हैं। इसमें जो वो प्रेमिका थी उसकी भी गलती थी, वो अपने पति को छोड़कर दूसरे पति के साथ सुख लेना चाहती थी और वो जो पति था वो भी अपनी ज़िम्मेदारी को छोड़कर अपनी आशिकी के चक्कर में उसने दो परिवारों को ख़त्म कर लिया, एक अपना और एक उस प्रेमिका का। तो इस वीडियो से, इस कहानी से आपको सच्ची घटना से क्या सीख मिलती है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और क्या इसको सज़ा मिलनी चाहिए इस व्यक्ति को, ये भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें जिससे हमारा मोटिवेशन अप हो सके। तब तक के लिए देखते रहिए, सावधान रहिए, खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। बहुत जल्द आपके सामने फिर से आती हूँ एक ऐसी सच्ची घटना के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।